नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस नेशन की खास पेशकश मैं हूँ आपके साथ अनराग देखशित इस अंतरिम बजट को किस तरीके से देखता है वो खास पैनल जो इस देश में पॉलसी मेकर्स के लिहाद से भी एहम भूमी का निभाते हैं इस मुद्दे पर हम बात करे होंगा सर इस अंतरिम बजट की वो खास बात हैं जो आपको लगता है कि विजनरी हैं आने वाले सालों के लिए देखे बेसिकली जो प्रदान मंतरी का कहना है उसको उसका दृश्य उस पे डीटेल दिया है वो है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास तो उसको हम एकॉनमिस्ट अर्थशास्त्री अंग्रेजी में कहते हैं सस्टेंड फास्ट इंक्लूसिव ग्रोथ और डिवलिप्मेंट तो ये संक्षिप में इसको ऐसे डिस्क्राइब कर सकते हैं वित्त मंतरी और प्रदान मंतरी का मेसिज है तो इसमें तीन मेचर पर आगे आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं तो एक है कि ओवर ओल जिसको कहते हैं मैक्रो इंवाइडमेंट फॉर ग्रोथ इंवेस्मेंट वगेरा वो क्रेट करनी तूरू स्ट्रुक्श्रल रिफॉर्म्स अ कंटिन्यूस रिफॉर्म्स जैसे वित्त मंतरी ने का रिफॉर्म transform तो एक तो यह है कि हमने यह यह reforms किये हैं जिससे अच्छी investment हुई है अच्छी growth हुई है बड़े मुश्किल टाइमों से global बहुत सारे shocks आए हैं फिर भी हम fastest growing major economy हैं तो यह structural reforms किये हैं और reforms हम करते रहेंगे ताके economy और आगे बढ़े तो एक इसका यह है part दूसरा है जिसको कह सकते हैं अन्तोध है empowerment तो वित्मत्री ने बताया कि हम entitlement से empowerment की तरफ जा रहे हैं और कई examples उसके दिए पीछे और आगे भी यह हम करते रहेंगे इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि basic लोगों को capabilities tools assets information दी जाए सब को across all geographies all groups को सब को हम empower करेंगे ताके उनके पास tools हों तो अगर आप आपके पास घर नहीं है तो आप और चीजों की नहीं सोच सकते तो घर देंगे पर आगे उसके बाद आपको काम अपनी effort पगहरा से करना होगा इंपावर में तो यह दूसरा component है इसका overall जिसको हम sustained fast inclusive growth कहते हैं और तीसरा है कि हमारी holistic approach है और pragmatic है क्योंकि कई चीजें होती है बहुत complicated होती है उसका एक उदारन है energy और climate problems तो green economy तो green economy के कई parts होंगे holistic view लेंगे पर also pragmatic लेंगे क्योंकि यह बड़ी complicated issue है इसमें simple नहीं है उसी तरह हम बहुत साल से कह रहे हैं कि हमें inputs और outcomes के नहीं देखना चाहिए पर outcomes inputs and outputs की जगा outcomes देखने चाहिए अगें यह कहना आसान है पर इसको implement करना measure करना ज्यादा मुश्किल होता है पर हम effort करेंगे so holistic approach और pragmatic approach तो यह तीनों message उन्होंने repeatedly धुराएं है उसके example दिये कि क्या क्या किया है और थोड़ा सा द्रिश्य दिया है कि हम housing पे थोड़ा ज्यादा करेंगे महिला के लिए क्या करेंगे इतना किया है करेंगे यूथ के लिए क्या क्या किया है और एक और चीज कहूंगा जो important है वो कहीं पे यह बुरा है हमें प्रधान मत्री ने कहा कि opportunities देखनी पड़ेंगी कई नई opportunities आएंगी उनको grab करना होगा और उसका उधारन यही है कि आर एंडी फ्यूचर रुपे का amount है वो बढ़कर 8000 रुपे हो जाना चाहिए था कुछ direct benefit transfer के लिए कुछ और नए programs launch हो जाने चाहिए थे वो सब कुछ नहीं नजर आया पॉपुलिस्ट बजट नजर नहीं आया देखो हाँ हाँ आपका question मैं समझ गया पर मैंने जब मैंने interview दी थी एक दिन पहले और चाहर दिन पहले मैंने कहा था कि most likely होगा कि जिसको vote on account करते हैं वो हम 50 साल से देख रहे हैं मैंने personally मैं 15-20 budgets में involved हुआ हूँ तो generally election से पहले और खास करके यह government है यह expect करती है कि हम फिर election के बाद आएंगे और proper full budget देंगे तो most likely यही था कि normal vote on account interim budget होगी और खास changes नहीं होंगे मैंने यह भी कहा था कि हो सकता है जैसे चीजें को expire हो रही है तो आपने सुना होगा वित्तमंत्री ने बोला कि एक दो जो incentive दिये हैं जिसको चलने देना चाहिए नहीं तो disturbance हो जाएगी वो extend कर दिये हैं मुझे explicitly पूछा था कि fiscal का क्या होगा मैंने कहा था कि जो इस साल का तो सब discuss हो गया है on track है ही सही बर government glide path जो दिया है पंदरावी finance commission ने जो ministers ने PM ने सब ने कहा है कि यह glide path और fiscal करेंगे हम उस पर ही अमल रहे तो आपको लगता है कि पॉपुलिस्ट बजट अगर हम इसको नहीं मान रहे हैं तो हम इसको balanced budget कह सकते हैं हम इसको economic fundamental economic basics के लिहाँ से एक आदर्श बजट कह सकते हैं हाँ देखे यह आपका ग्याना बिल्कुल ठीक है लेकिन इससे पहले मेरा एक सवाल है है तो मेरा एक basic question सर आपके साथ यह है विर्मानी जी कि अगर हम अवाज आरी है मेरी ना जी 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 आप तो ऐसा है मेरा मेरा जो एक कोश लगता है डॉक्टर विर्मानी हमारे साथ नहीं है मनुसर आप continue कर अच्छा ठीक हानी मैं कोशन जो मैं कि यह जो growth है यह नीचे के तब के तक उतनी नहीं पहुंची जितनी की पहुंचनी चाहिए थी अच्छा हरा तो और यह के shape की recovery है तो अब यह है कि इंक्लूसिव कहां से हुई लेकिन साथ में यह भी fact है कि आज हमारी जो जो एकनोमी है आज हमारी जो आज हमारा जो एकनोमी growth है यह वर्ड में में हाईस्ट है मतलब अगर लार्ज एकनोमी इसकी बात करें जी और जहां तक आज के जो interim budget है इसकी बात है तो हम देखें तो interim budget में जैसे हमने सुभे बात करी थी कि जो जो करके 5.8% हो गया तो यह overshoot करा जी मतलब यह तो एक बहुत बड़ा वह है और अगले साल के 5.1 जो कि पहले बात कर रहे थे 5.3 होगा जी तो आप यह देखेगा कि तो एक बहुत अच्छा fiscal discipline इस सरकार ने में अगर आप बता सके दर्शकों को कि अगर हम अपना control रखते हैं तो इसका मतलब क्या होगा एक फिसकल डेफिसीट का control करने का मतलब है कि investors का हमारे देश की economy में एक confidence बढ़ता है तो इससे क्या होता है कि बहार के जैसे banks हैं बहार के जैसे investors हैं वो इंडिया में invest करते हैं या हमारी companies जो बहार जाके fund raise करती है क्योंकि हमारी continuity बनीवी है हमारी economy में stable है तो उन्हें fund करने में fund raise करने में असानी होती है और fund raise कर और उन्हें fund और जो और जो फंड का जो interest rate होता है वो भी जनरली ठीक होता है अगर आप इंडिया में करती मजबूत अर्थ ववस्ता है और क्या उससे निवेश बढ़ेगा और क्या उससे रोजगार की संभावना पढ़ेंगी हां आप देखेगा कि जब investment आएगा तो company एक्जिस्टिंग कंपनिया के ओपर वोटन एकाउंट में जिसमें नजर थी वह यह था दूसरा जो है अगर आप के बात करें तो क्या हुआ था आपको धियान होगा कि कोरोना का जब पीरिड था दोजार बीस तो कोरोना के बहां तो कोरोना में क्या हुआ उस वाले उस वाले पीरिड में जोगी private investment बंद हो गया था बिल्कुल और उस समय तो एक तरीके से बिलकुल ही खतम सी हो गई थी तो ऐसे में फिर गवर्मेंट ने अपना जो expenditure उसको बढ़ाया कैपक्स उस समय में में बढ़ा और उसने एकनोमी को जो बूस्ट देना चाहिए था वो दिया तो अभी तो आपने देखा होगा कि 3.4 परसेंट जीडिप 11 लाख करोड का जो जो है जो अगले साल का टारगेट है वो पिछले साल का भी भी करीब-करीब से तो आप देखेगा कि तो इससे भी जो जो एकनोमी को जो बूस्ट मिल रहा है वो अगले साल भी वो चीज कॉंट्यूनी रहेगे CAPEX मतलब capital expenditure, capital expenditure का मतलब क्या होगा, root ज्यादा बनेंगे, pull बनेंगे, क्या होगा, capital expenditure होता है कि जब भारत सरकार अपना पैसा खड़्च कर्ती है, सरकार का पैसा खड़्च कर्ती है, सड़के बनाने में, डैम बनाने में, railway बनाने में या फिर defense में, PSU में वो सारा वो पैसा खड़ जोता है, जनरली जब ये पैसा खड़ जोता है तो उसमें लोगों को रोजगार जादा मिलता है और economy को एक बहुत बड़ा boost मिलता है। नहीं मुझे गड़ता है ये बहुत ही साधारन सा और continuity प्रोवाइड करने वाला budget था, ये बलकि पूरा budget भी नहीं था और हमें देखना होगा कि जून में हमारा budget कैसा आता है, लेकिन budget से ये जरूर पता चल गया कि हमारे budget का scale कैसा है, tax mobilization किस सरे से चल रहा है, economy की स्थितिक क उमीद होती है कि कहीं पर tax में खटाती होगी, कहीं पर कोई चूट मिलेगा, कहीं पर कोई फाइदा होगा, इसी भी तरह का छोटा मोटा फाइदा या नुकसान इस budget में नहीं हुआ है, tax में बदलाव होना चाहिए, जादा तर लोगों की उमीदें थी, क्या आपको लगता ने अंतरिम बजट में tax को लेकर कोई बदलाव ना करने का जो एलान किया है, यही आइडल सिचुएशन होनी चाहिए, सर इंतरिम बजट से यही उमीद की जानी चाहिए, अहां इंतरिम बजट में तो यह बेसिकली सर्दार को solvency प्रोवाइड करने के लिए इंतदाम है, इसलिए इसको short term देखना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों की दरूरत थी, अगर आप टैक्स के तौर पर अगर नहीं देखा जाए, कि टैक्स ही कुछ छूट कुछ मिलती, लेकिन हमारे सिस्ट्रम में बहुत तरीकी के anomalies हैं, और बहुत सारी चीजे महंगाई दर से, जैसे आपने देखा होगा कि सिक्षन 80C के तहट आपको डेल लाग रुपे का पुराने सिस्ट्रम में जो छूट मिलती है, वो साल दर साल बदला ही नहीं है, हमारे टैक्स रेट जो हो महंगाई के हिसाब से बदले ही नहीं है, तो और दूसरा चीज कि जो housing loan पे जो interest का जो ceiling है कि दो लाग रुपे तक आपको उस पर tax, सरकार अगर चाहती है कि incentivize करें लोग मकान खरीदें, और चुकी मकान खरीदना, उसका underline यह है कि यहाँ पे बहुत रोजगार मिलता है लोगों को, जब भी नए मकान बनते हैं, तो वहाँ लोगों को बहुत काम मिलता है, और यह सरक और बजट में जो मैं सोचता हूँ कि एक financial bill है, और यहाँ पे बहुत सारे glitches को clear किया जा सकता है, एक बड़ा सा glitch, जो real state regulation रेक्टा है था, लाकों लोगों को मकान नहीं मिला है, वहाँ पी कुछ कारवाई करने की जरूरत से, दिरिंसर tax के मोर्चे पर मैं आप से थोड़ा में मिल जा रहा है, हमने tax refund के पूरे process को बहुत बहतर किया है, दस साल में direct tax collection बढ़ा है, return file करने वालों की संख्या धाई गुना लगबग बढ़ चुकी है, साती साथ उन्होंने कहा कि जो tax related provisions गैर जरूरी थे, उनको खत्म कर दिया है, वो 10,000 रुपे का अगर tax बनता है त केवल tax दरों में कमी करने के जुरूरत है, क्योंकि यह जो GST का जो बोज है, GST का जो वजन है, GST का जो जिसरा का विस्तार हुआ है, हमारे देश में बने ही कम लोग tax, direct tax pay, income tax pay करते हों, पर अगर आप पारले जी का भी पांच लुपे का अगर आप पिस्किट खरीदते है तो उस पे भी GST लगता है, उस तरह से बारत में आज जो GST का विस्तार हुआ है, उसमें यह कहना कि बहुत कम लोग tax pay करते हैं, यह गलत होगा, सब लोग tax pay करते हैं, और यह अनिवारे हो गया है, इसका execution, implementation बहुत दमदार है, बहुत जवर्दस है, और यह अच्छी बात ह ही, यहाँ पर बहुत बहुत और सुविधा की जरूरत है, और इन चीज़ों में बिलकुल एक बदला हुआ है, और हमें देखना चाहिए कि हम इसको कैसे eliminate कर सकते हैं, चीक है, दिन से एक चीज़ और आप से सबजना चाहूँगा, टेक्सपेर्स 2013-14 में हमारे देश में 3 कर 41 लाक हो गए, जी एस्टी पे करने वालों का जो आकड़ा है उसको भी अगर हम देखे तो 2017 में 98 लाक लोग जी एस्टी देते थे, 2023 के आखिर तक आते आते एक करोड 40 लाक लोग जी एस्टी दे रहे हैं, यह जो transparency है और जो सरकार की कोशिश रही, ministry of finance की कोशिश रही की tax payers का जो base है, उसको जादा बढ़ाया जाए, उस दिशा में ministry of finance सही तरीके से आगे बढ़ती नजर आ रही है, जी आ, मुझे लगता है कि यह बहुत बड़ा number है, 7 करोड लोगों का direct tax, income tax pay करना, और जी एस्टी के दारे में तो सारे लोग आही जाते हैं, क्योंकि जी एस्टी तो यहाँ पे सरकार ने बहुत बड़ा बदलाव किया है, बलकि लोग जो बोलते हैं कि demonetization एक failure था, शायद वो failure था बहुत सारी dimensions पे, पर इस dimension पे वो बहुत ही खरा उतरा है कि लोगों के मन में, लोगों के मन में और खासकर जी एस्टी का जो implementation है, demonetization और जी एस्टी इन हुआ है, यह काफी जबर्दस है, और इस से लोगों के लिए एक खास किल के बाद tax से बच बना असंबव है, ठीक है, एक चीज़ और आप से समझना चाहूँगा, political जबाब उसका सर, क्या आज के बजट भाशड से आपको भी लगता है कि सरकार पूरी तरीके से confident है, सरकार को लगता है, वितमंत्री को लगता है कि अपने अंतरिम बजट भाशड में किसी भी पॉपुलिस्ट ऐलान करने की जरुवत नहीं है, उसी की जलक यहां पर देखने को मिल रही है, जी हां, बिलकुल यहां पे कोई भी पॉपुलिस्ट मूद नहीं की लिया गया है, जो कि कि जो 10,000 रुपया और 25,000 रुपय का जो के जो छोटे-छोटे केसे से और एक करोर लोगों के केसे से, इनको खतम कर देना, यह सरकार का बिजनस राइक आटिटीटूड बहुत ही जबरदस लगा, क्योंकि इससे आपको पता चलता है कि सरकार की इन चीजों को बहुत बारी से देख रही है, जंजट को खतम कर रही है, और एक करोर लोगों के केस के लिए, अगर इस रकम के लिए, अगर सरकार सालों साल अगर चिट्थी-पत्री करती रहती है, तो उस पर खर्चा जादा हो जाएगा इसके बजाए कि जितना टैक्स मिलना है, बिलकुँ, हैं कि अब बीजेपी के सामने पॉलिटिकल चैलेंजिस बहुत कम हैं, और अगर अभी हम देखें तो थोड़े दिनों पहले बिहार के चुफ मिनिशर नितिश कुमार भी इंडिया एलाइंस चोड़कर बीजेपी के साथ आ गए, उसके पीछे एक रिजन यही है कि उन्हें उनका जो फ्यूचर है, वो बीजेपी के साथ काम करने में कहीं ज्यादा अच्छा है, और इससे पहले जो तीनी स्टेट में एलक्शन हुए थे उसमें बीजेपी ने स्वीप करा था, और जो भी इंटरनल सर्वेश हैं, या किसी भी तरीके, या फिर जो इंडिपेंट बात कहता है कि मुदी सरकार वापिस आएगी, और ये वोटन एकाउंट की अगर हम बात करें, तो ये चीज़ वोटन एकाउंट में भी अगर हम देखते हैं, तो ये चीज़ सामने आती है, आपको ध्यान होगा कि लास्ट टेम 2019 में, 2019 में भी ये था कि थोड़ी बीजेपी बिना कोई चांस लेते हुए कुछ वेलिफियर का एनाॉसमेंट करें, लेकिन ऐसा इस बजट में कुछ है नहीं, तो इसका मतलब ये भी है कि अगले 5 साल उन्होंने ही सरकार चलानी है, वो कोई ऐसी चीज़ नहीं करना चाहते थे, जिससे कि उनको खुदी को दिक्कत हो, तो ये मेरी ख्याल से बिलकुल एक दिखाता है कि BJP कंदर आज की रिट में, मैं कॉन्फिटेंस है, धिरिन सर, R&D पर जोर देने का एलान किया है, वित्त मंत्री ने अपने बजट भाशर में, जिसको बताया जा रहा है कि देखे, इसका आसर आने वाले वक्त में, बहुत स जादा एक्स्प्लोर किया जा सकता है, उस लिहाद से बहुत जरूरी है, जौब अपर्चुनिटीज के लिहाद से भी आपको लगता है कि यह बहुतर एलान है, किस चीज़ के बारे में आपको लगता है, यह एक बहुत बड़ा बदलाओ है, और यहां पे इतने कमिट्में और इनोवेशन के लिए अगर इस तरह का इन्वेस्टमेंट, अगर सरकार कैटलाइज करती है, या अलोकेट करती है, और इस सरकार का एक खासा बात यह है, कि अभी तक जो कुछ भी अचीव हुआ है या नहीं हुआ है, वो तो दिखता है, लेकिन यह सरकार कुछ करने के ब और उसका जो असर है, और यहां पर एक इनिशियेटिव रिसोर्स के साथ अवेलिबल होना जहां पर हमें बड़ा बदलाव दिखेगा, इसके वज़े से हमारे हाँ एकॉनमी में एक डिफरेंट तरीके का स्ट्रेंथ आ सकता है, रिसेर्च के खर्चे का आउटकम या रिज इस्टिमेट करना ये बड़ा मुश्किल है, लेकिन इसका नुकसान नहीं होता है, और इसके वज़े से जो एकॉनमी कॉन्फिडेंस या जिस सरह का आपके मनिफैक्टरिंग में जिस सरह की शुरुवात हुई है, उसमें जिस सरह का मोमेंटम आ सकता है, उसका आकलिन करना बड़ा मुश्किल है, ठीक है, हमारे साथ एक और खास मेमान जुड़ चुके हैं, सचिन चतरवेदी जी आप बीजी हैं, राइस के सचिन सर बहुत स्वागत है आपका, सरकार की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि आज का जुवितमंतरी का भाशन है, ये देश को देखिए उसके तीन महतोपून अंग हैं, जैसा अभी आप चर्चा कर रहे थे, सबसे पहला किसी भी कंट्री के एकॉनोमिक ग्रोथ के लिए और जो फाइफ ट्रिलियन एकॉनोमी के आप बात कर रहे हैं, उस फाइफ ट्रिलियन एकॉनोमी में नॉलेज इंडस्ट्री, आ रिसर्च इन डवलप्मेंट के साथ ही हो सकता है, तो इस बुजट में जो एक लाग करोड रुपे का प्राउधन रखा गया है, जिसमें हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, जिसमें आर और इंडी को बढ़ाने का काम, चाहें वो टेक्स्टाइल इंडस्री बे हो, जहां आने का, वो ज्यादा करके उन लोगों के लिए है, जो फिसकल प्रूडेंस में विश्वास नहीं करते हैं, तो सरकार की ये कोशिश की हम फिसकल प्रूडेंस, फिसकल बैलेंस को रखें, तो जो 5.8 का वितमंत्री ने जिक्र किया, और अब हमारी कोशिश है कि हम उसको जो ह हमारा भविश्वन मुखी है, जो हमारे economic progress में impetus देने वाला है, वो ये एक major आज का announcement है, दूसरा उसको हमने discipline के साथ किया है, और तीसरा अनुरग जी जो सबसे महतुपून बात है, वो capex को affect नहीं होने देना है, आज आप देख रहे हैं कि विश्व में भारत तेजी से उ 7% का आ गया है, तो ये जो 7% economic growth है, ये उस समय पे है जब बाकी सब का deceleration हुआ है, तो ये जो deceleration बाकी लोगों का हुआ है, उसके चलते एक महतुपून कदम भारत ने आज फिर वित्तमंत्री के माध्यम से उठाया है, और हमने capex को बिना किसी disruption के इस साल भी आगे बढ़ान देखें पिछले बजट में, तो उसकी कलपना सरिफ 10 लाग करोड पे की गई थी. केpex को बढ़ाने का सर तो रात और रात नहीं दिखेगा सर, आप करेक्ट कीजेगा मुझे सचिन सर अगर मैं गलत हूँ तो, आप से भी इस सवाल का जवाब लूगा और मनुश सर आप से भी बात में, दिरिन सर, capital expenditure को बढ़ाने के पीछे की मनशा सरकार की long term vision की है? Long term vision तो है, उसके अलावा यह जो capital expenditure है, या आप randomly या अबरब्ली आप इसको कम नहीं कर सकते ही, capital expenditure यह किसी एक अप्रील से खर्चा शुरू होकर कि 31 मार्च को खतम नहीं होता है, बहुत सारे projects आपके ongoing है, बहुत सारे continuity में है, तो अगर हमें, और अगर हमारे economy में अगर सारे downturn के बाउजू, सारे recession के बाउजू, सारे COVID वाले period के बाउजू, उस तरह के बाउजू, तो वो सरकार का capital expenditure ही है, और अगर इस देश में, अगर पासा साल में अगर कोई चीज दिख रहा है, तो नए rail, नए rail tracks, बड़े road, बड़े bridges, और इसको अगर हम, और इतने बड को अगर हम decelerate करते हैं, या abruptly रोकते हैं, तो बहुत मुक्सान होगा, पुराना लगाएवा, पुझी भी शार डूल सकता है, ठीक है, इसलिए वो जो विजन है, उसकी जहलक मनुष सर वितमंत्री ने अपने भाशन में दिखाई है, कैपेक्स के आउटले को बढ़ा कर, सज अगर हम अपने देश की बात करें, तो मैं एक छोटा सा कंपेरिजन आपको दूगा, कि हमारे की मैं सिरफ टेली कॉम सेक्टर का एक मैं आपको देता हूँ, टेली कॉम सेक्टर जब से ओपन अप हुआ है, ओपन अप होने से पहले हमारे हैं चोटी मोटी आरेंडी जो आई करती थी, उसके बाद उसमें billions of dollars का investment हुआ, सारा का सारा बहार से आया, और चोटा मोटा जो यह PSU आरेंडी बगारा करती थी, वह भी सारा का सारा खतम हो गया, यह जिस समय मोदी जी ने डिजिटल इंडिया का announcement किया था, मेरे का 2014 की बात है, तो उस समय का मैं figure आपको बतात था हमारे देश में, वो 300-400 करोड से उपर नहीं था, और आज की रेट में भी 400-500 करोड से उपर नहीं है, वह हम चाहिना की एक कंपनी ले, हुआवे, हुआवे का जो आरेंडी का investment था, वो 12 बिलियन डॉलर था, वो मेरे खियाल से आज की रेट में 15 बिलियन डॉलर के investment जो था, उनके जो प्रोडेक्स उन्हों ने जो बनाए हम तो उनके सामने कहीं टिकता ही नहीं है, यह बहुत अच्छी बात है, कम से कम गवर्मेंट इंडिया का इसकी तरफ ध्यान तो गया, और आज का जो बजट है, उसमें कम से कम इसके बारे में जिक्र शुरुआत हो शुरुआत भी और वह स्केल की, मतलब आज की डेट में आरेंडी में जब आप इंवेस्ट करते हैं, तो आरेंडी में 400-500 करोड का investment नहीं होता, उसमें आज की डेट में बिल्लियम सफ डॉलर का investment होता है, और उस investment में भी result पांस साल के बाद ही आता है, आज आप देखिए IT सेक्टर की हम बात करें, तो मेक इंडिया IT का आज की डेट में है क्या कुछ भी नहीं है, किसी भी सेक्टर की आप बात करें, तो यह मेरी ख्याल से बहुत है, सचिन सर, कुछ लोगों का कहना है कि देखें, बिडिल क्लास के लिए तो इस बजट भाशन में कुछ नहीं है, चुनाफ से पहले कुछ तो होना चाहिए था, क्या कुछ ऐसा है जो सर हम अभी नहीं समझ पा रहे हैं, इस भाशन को पढ़ने के बाद थोड़ा आप डीकोट करके सरल शब्दों में समझा सके हैं सर, अच्छा, सचिन सर, अनुराग जी, दो या तीन बाते मुझे लगता है, महतुपून हैं, और अगर पिछली चर्चा कोई अगर हम आगे बढ़ाएं, जिसमें आप इन्फरेक्सेट्चर प्रोजेक्स की बाद करेते हैं, फिर मैं मेडली क्लास के उपर आता हूँ, अगर आप देखें, दो हजार चौदा से लेके दो हजार बाईस तक, सरकार ने करीब-करीब दो हजार प्रोजेक्स इंप्लिमेंट किये हैं, जो करीब-करीब पचास लाग करोड की लागत से बने हैं, तो जो आप कह रहे थे कि इसका आसर तुरंत नहीं दिखेगा, अभी आपने देखा, जब हमने आयो क्राइसी की जो क्राइसिस हुई है, उसके उपर अगर हमारे जहाज और हमारा बंदरगाह सारे काम कर रहे हैं, तो उसका एक बड़ा कारण है कि हमने भारत-माला जैसा मेजर प्रोजेक्ट हमारे पोर्ट के इन्विगुरेशन के लिए उनके नवीनी करण के लिए करा, तो भारत ये क्राइसिस से कैसे उभर रहा है, ये हमें रोज दिख रहा है, तो इन्विगुरेशन का ये जो हुआ और इसका एक सबसे महतुपून परिणाम और कारण शायद अगर आप समझें, तो वो यही है कि प्रधान मंत्री ने स्वयम प्रगती नाम का जो कारिक्रम शु रहते हुए, दो हजार प्रोजेक्स से भी ज्यादा कम्प्लीट किये जा चुके जो कि पचास लाग के थे, अब मैं अगर आपके मेडल क्लास वाले सवाल के उपर आऊँ और आप से ये बातचीत करना चाहें, तो अगर आप देखेंगे, हाँ, कि ये सरिफ मेडल क्लास में अगर मुझे लगता है कि अगर आप देखें, तो तीन तरह के बहतर उपाए हम लोगों के सामने निकल के आएं, और वो यूथ के लिए है, वीमन के लिए है, दौनों छेत्रों में महतुपून कडियां आई हैं, जो लगपती दीदियों की जो बात हुई है, जिसकी संक्या तेजी से बड़ी है और सरकार ने उसके प्रयास की हैं, दूसरा यूथ को पर्टिकुलर्ली जो लोग स्टार्टप्स के साथ जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए शिक्षा के नए आउसर जुटाने के लिए, और मिल्ली क्लास के लिए सबसे बड़ा सपना यही होता है कि उनके बच्चे अच्छे एजुकेशन ले लें, आप आज देखेंगे जिस संख्या में IIT, IIM, AIMS बनाने की आज वित्तमंत्री ने सामने बात रखी, रोड मैप रखा, मुझे लगता है वो महत्वपूर्ण है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए सचिन सर, बहुत बहुत शुक्रिया मनुस सर, आपका भी इस बजट का मतलब क्या है आने वाले वक्त के लिहास सरल शर्दों में अपने दर्शकों तक पहुंचाने के लिए, धन्यवाद